नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है इमरान मनी और मजा में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि 1 लाख रुपए निवेश करके हम 10 करोड़ रुपए कैसे बना सकते हैं। तो ये वीडियो आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरा देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स ये वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, हम जो बात कर रहे हैं 1 लाख रुपए निवेश करके 10 करोड़ रुपए बनाने की, तो हम ये स्टॉक मार्केट में निवेश करके ऐसा कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको अपने पोर्टफोलियो में 20 शेयर शामिल करना है, ठीक है। अपने पोर्टफोलियो में 20 शेयर आप लेके रखिए, 20 स्क्रिप्ट लेके रखिए। हर स्क्रिप्ट आप 5-5 हज़ार रुपये की अपने पोर्टफोलियो में लेके रख सकते हैं, ठीक है। 5-5 हज़ार रुपये की, 5,000 रुपये की एक शेयर में अगर आप पैसे लगाओगे तो 20 शेयर में आपके पूरे 1 लाख रुपए लग जाते हैं। और आप ये जो शेयर अपने पोर्टफोलियो में शामिल करोगे, ये हर सेक्टर की टॉप 2 कंपनी आपको उसी में से शामिल करना है। हर एक सेक्टर है, मान लो FMCG sector है तो उसमें की जो टॉप 2 कंपनी है उसमें से आप कंपनी सिलेक्ट करिए। ऑटो है तो उसमें से टॉप 2 कंपनी जो है उसी में से आप सिलेक्ट करिए। टॉप 2 कंपनी में से ही हमें कंपनियां सिलेक्ट करना है और ऐसी 20 कंपनियां अपने पोर्टफोलियो में हमें शामिल करना है। तो इस तरीके से हमारा जो पोर्टफोलियो वो डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बन गया, मतलब हर एक सेक्टर की कंपनी हमारे पोर्टफोलियो में शामिल हो गई। हर एक कंपनी में हमने बराबर पैसा लगाया, 5-5 हज़ार रुपये निवेश कर दिया, तो इस तरीके से 1 लाख रुपये हमारे निवेश हो गए। अब देखिए दोस्तों, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि आपको कि हर सेक्टर की टॉप 2 कंपनियाँ ही आपको शामिल करना है, क्योंकि आप कोई भी सेक्टर की टॉप 2 कंपनी अपने पोर्टफोलियो में शामिल करोगे तो वहाँ पर आपकी जो फंडामेंटल एनालिसिस करने की मेहनत है, फंडामेंटल एनालिसिस करने में जो मेहनत लगती है वो मेहनत आपकी बच जाती है, ठीक है। अगर कोई भी सेक्टर में कोई कंपनी टॉप 2 पर है, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड पे, तो that means उसके फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आपको फंडामेंटल एनालिसिस करने की ज़रूरत ही नहीं है। आप मतलब अच्छी फंडामेंटल कंपनी अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर रहे हो, ठीक है। और ये टॉप 2 कंपनी जो है उसमें से मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि जो सेकंड नंबर पे है उसको आप शामिल करिए अपने पोर्टफोलियो में, फर्स्ट नंबर वाली को शामिल मत करिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों देखिए, मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से वो कंपनी आएंगी, तो सेकंड पे है वो कंपनी, तो उसमें थोड़ा बहुत चांस आपका ये हो जाता है कि उसमें आपको लॉन्ग टर्म में रिटर्न ज़्यादा मिलेंगे, क्योंकि जो पहले नंबर पे कंपनी है वो ज़्यादा डेवलप कंपनी है, सेकंड नंबर वाली जो कंपनी है वो थोड़ी कम डेवलप है पहले के मुकाबले। तो लॉन्ग टर्म में जब वो कंपनियाँ चलेंगी तो ज़्यादा रिटर्न सेकंड वाली कंपनी आपको कमा के देंगी। तो हर सेक्टर की टॉप 2 कंपनी निकालिए आप और उसमें से भी जो सेकंड नंबर पे है वो वाली कंपनी अपने पोर्टफोलियो में शामिल करें। और दोस्तों अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस कर सकते हैं तो करिए। अगर आप फंडामेंटल एनालिसिस करके कोई कंपनी बाहर निकालोगे, सिलेक्ट करोगे, तो वहाँ पे आप मे बी ज़्यादा रिटर्न कमा सकते हो, क्योंकि फंडामेंटल एनालिसिस में आप मे बी मिड कैप की कंपनी भी निकाल सकते हो, लार्ज कैप की भी निकाल सकते हो, स्मॉल कैप की भी निकाल सकते हो। तो वहाँ पे क्या होता है कि लार्ज कैप मतलब मिड कैप और स्मॉल कैप की कंपनी अगर हम फंडामेंटल में ढूंढ के निकालते हैं बाहर, तो उसमें लॉन्ग टर्म में और भी ज़्यादा रिटर्न मिलता है, ठीक है। बट वो फंडामेंटल एनालिसिस हमें करना आना चाहिए, ठीक है। अगर हमें आता है तो करिए फंडामेंटल एनालिसिस और वहाँ से कोई कंपनी बाहर निकालिए, उसमें आप ज़्यादा रिटर्न भी कमा सकते हो। बट अगर फंडामेंटल एनालिसिस आपको करना नहीं आता है या फिर आप नहीं करना चाहते हो, तो सबसे अच्छा तरीका यही है कि हर एक सेक्टर की टॉप 2 कंपनी में से ही हम कंपनियां सिलेक्ट करें।
चलिए दोस्तों, अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर हम 1 लाख रुपए निवेश करते हैं स्टॉक मार्केट में तो 10 करोड़ रुपए हम कैसे बना सकते हैं, उसका कैलकुलेशन हम करके देखते हैं। तो ये SIP planner app में मैं जा रहा हूँ, या आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो।
तो यहाँ पे हम आ गए SIP planner app में। यहाँ पे लमसम कैलकुलेटर है, उस पर मैं क्लिक करता हूँ। ये लमसम कैलकुलेटर पर मैंने क्लिक कर दिया। हम जो लमसम पैसा निवेश कर रहे हैं स्टॉक मार्केट में वो कर रहे हैं 1 लाख रुपए। तो मैं यहाँ पे 1 लाख रुपए एंटर कर रहा हूँ, ठीक है। ये 1 लाख रुपीज़ मैंने एंटर कर दिया। अब स्टॉक मार्केट से हम कितना रिटर्न एक्सपेक्ट करेंगे? तो फ्रेंड देखिए, स्टॉक मार्केट ने अभी तक की हिस्ट्री में 17% का एवरेज रिटर्न दिया है लॉन्ग टर्म में, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए, ये जो रिटर्न दिया है, मैं जो रिटर्न बात कर रहा हूँ ये सेंसेक्स के रिटर्न की बात कर रहा हूँ, मतलब लार्ज कैप कंपनी में 17% का एवरेज रिटर्न अभी तक की हिस्ट्री में स्टॉक मार्केट ने दिया है। तो हम यहाँ पे मान के चलते हैं कि हम उतना ही रिटर्न या फिर 1% उससे ज़्यादा 18% का रिटर्न हम स्टॉक मार्केट से एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं, क्योंकि हम डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में पैसा निवेश कर रहे हैं। अगर हम म्यूचुअल फंड में पैसा निवेश करेंगे तो वहाँ पे 12-13% का रिटर्न हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट अगर हम खुद निवेश कर रहे हैं तो एटलीस्ट वहाँ पे हमारा एक्सपेक्टेशन 18% की होनी ही चाहिए। तो 18% का रिटर्न हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं स्टॉक मार्केट से। और ये जो हम पैसा निवेश करेंगे दोस्तों, ये करेंगे हम 40 साल के लिए, क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पे एक छोटी अमाउंट से बड़ी अमाउंट बनाने की बात कर रहे हैं, मात्र 1 लाख रुपए से 10 करोड़ रुपए बनाने की बात कर रहे हैं। तो इसमें समय तो लगेगा, ये 1, 2, 4 साल में नहीं होगा, इसके लिए 40 साल का समय लगेगा। क्योंकि मैं ऑलरेडी इसे कैलकुलेट कर चुका हूँ, इसीलिए मैं बता रहा हूँ आपको। अभी देखिए, मैं कैलकुलेट पे बटन पे क्लिक करूँगा तो आपको पता चल जाएगा। तो जैसे ही मैंने कैलकुलेट पे क्लिक करा तो आपका पैसा कितना बन रहा है, maturity amount will be 12,69,69,754 rupees after lump sum investment of ₹1 lakh for tenure of 40 years। मतलब 40 साल के लिए अगर आप 1 लाख रुपए स्टॉक मार्केट में लगाते हो और 18% का रिटर्न वहाँ से एक्सपेक्ट करते हो तो आपके जो पैसे बनते हैं वो बनते हैं 12 करोड़ 69 लाख रुपए, ठीक है। तो इस तरीके से आप दोस्तों 1 लाख रुपए निवेश करके 10 करोड़ रुपए स्टॉक मार्केट के जरिए बना सकते हो।
और दोस्तों हमें शेयर तभी बेचना चाहिए जब उस कंपनी में परमानेंट प्रॉब्लम आ रही हो। तो हमने शेयर खरीद लिया, अपना पोर्टफोलियो बना लिया, अब शेयर कब बेचना, ये एक बड़ा सवाल होता है। तो शेयर आपको तभी बेचना है जब उस कंपनी में परमानेंट प्रॉब्लम नज़र आ रही हो तो, ठीक है। परमानेंट प्रॉब्लम का मतलब क्या होता है, ठीक है। परमानेंट प्रॉब्लम का मतलब कोई कंपनी में घोटाला हो जाना, ठीक है, स्कैम हो जाना, फ्रॉड हो जाना, उस कंपनी में बुक्स ऑफ अकाउंट में मैनिपुलेशन हो जाना, ठीक है। मतलब इस तरीके से जो इन्वेस्टर के साथ में चीटिंग वाले मामले हैं, अगर वो मामले होते हैं कोई कंपनी में तो वहाँ से आपको एग्जिट करके दूसरी कंपनी में जाना है, ठीक है। इस तरीके की कोई परमानेंट प्रॉब्लम अगर कोई कंपनी में नज़र है आ रही है तो वहाँ से आप निकलिए बाहर, ठीक है। और दोस्तों इसके बाद में होती है टेम्पररी प्रॉब्लम। तो टेम्पररी प्रॉब्लम से हमें घबराना नहीं है। टेम्पररी प्रॉब्लम अक्सर कंपनियों में आते रहती है, उससे हमें घबराना नहीं। अब टेम्पररी प्रॉब्लम के एग्जाम्पल क्या है, जैसे कि मान लो क्वार्टरली रिजल्ट। अब एक दो क्वार्टर के रिजल्ट ख़राब आते हैं किसी न किसी कंपनी के, ठीक है। अब एक साल में 4 क्वार्टरली रिजल्ट होते हैं, ठीक है।
एक दो क्वार्टर के रिजल्ट ख़राब आ सकते हैं, बड़ी बड़ी कंपनियों के क्वार्टरली रिजल्ट ख़राब आते हैं, तो इससे हमें घबराना नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा और एक टेम्पररी प्रॉब्लम हो गई, जैसे कि मान लो किसी के गोडाउन में आग लग गई कंपनी के, ठीक है, तो उसमें भी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जितनी भी कंपनियां स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है उनका फायर इंश्योरेंस होता है, ठीक है। तो गोडाउन में आग भी लग गई तो सारी चीज़ें रिकवर हो जाएंगी, ठीक है, तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। उसके अलावा एक और एग्जाम्पल हम देख सकते हैं कि कोई मालक की डेथ हो गई, ठीक है, स्टॉक मार्केट की कंपनी में। तो देखिए दोस्तों, अब मालक की डेथ होना है तो नेचुरल बात है, ये तो होना ही है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि जो कंपनी के मालक होते हैं ऑलरेडी सारी फील्डिंग लगाते हैं कि मेरे बाद में ये कंपनी कैसे चलेंगी, तो उससे भी हमें घबराना नहीं है, कंपनी चलते रहती है, मालक की डेथ होंगी ही, उसके बाद में भी कंपनी चलेंगी। तो फ्रेंड देखिए, अगर कोई कंपनी में परमानेंट प्रॉब्लम है तो ही हमें वो शेयर को बेच के बाहर निकलना है, अदरवाइज वो कंपनी में हमें बने रहना है लॉन्ग टर्म के लिए। और टेम्पररी प्रॉब्लम कंपनी में आते रहती है तो उससे हमें घबराना नहीं है। और दोस्तों, हमने अपना पोर्टफोलियो एक बार बना लिया तो उसके बाद में हमें भूल नहीं जाना है कि हमने तो 1 लाख रुपए निवेश कर दिए, पूरा पोर्टफोलियो बना लिया, 20 शेयर हमने खरीद लिए, बस अब भूल गए हम लॉन्ग टर्म के लिए। ऐसा नहीं, समय समय पर आपको अपना पोर्टफोलियो चेक करते रहना है। आपके पोर्टफोलियो के अंदर में जो शेयर आपने लिए हैं वो ठीक से परफॉर्म कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो आपको चेक करते रहना है। उन कंपनियों में क्या न्यूज़ चल रही है, क्या अपडेट है, ये सारी चीज़ें आपको देखते रहना है, मतलब अपडेट रहना है अपने पोर्टफोलियो के बारे में। अब दोस्तों, आप ये अपडेट कैसे रह सकते हो, मतलब अपने पोर्टफोलियो पे कैसे नज़र रख सकते हो, मतलब अपने पोर्टफोलियो के अंदर में जो जो कंपनियां हैं उन कंपनियों में क्या न्यूज़ चल रही है उस पर कैसे नज़र रख सकते हो। तो फिर देखिए, उसके लिए मैं आपको कुछ टिप देता हूँ। बिजनेस न्यूज़ चैनल उसके लिए आपको देखना पड़ेगा, पूरा दिन भर आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 2 मिनट भी अगर आप देख लोगे या 1 मिनट भी देख लोगे तो आपका काम चल जाता है। तो बिजनेस न्यूज़ चैनल वाले क्या करते हैं कि हर घंटे हेडलाइन चलाते हैं, ठीक है, 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे। तो आप वो एटलीस्ट वो हेडलाइन देख लीजिए। हेडलाइन वो हार्डली 30 सेकंड या 1 मिनट की होती होंगी। वो हेडलाइन भी अगर आप देख लोगे ना तो आपके पोर्टफोलियो के अंदर में जो भी शेयर है उसमें अगर कोई बड़ी न्यूज़ होंगी तो वो हेडलाइन में ज़रूर फ्लैश हो जाएंगी, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कि आपके पोर्टफोलियो के अंदर में जो कंपनी है उसमें कुछ नेगेटिव न्यूज़ है क्या, ठीक है, या फिर कुछ पॉजिटिव न्यूज़ भी है तो वो भी आपको पता चलना चाहिए, ठीक है। तो वो आप देख सकते हो। अगर आप वो नहीं देखना चाहते तो फिर मनी कंट्रोल की वेबसाइट पे उनका एक सेगमेंट होता है स्टॉक इन न्यूज़, उसे आप एक दिन में एक बार ज़रूर पढ़ लीजिए, ठीक है। वहाँ पे जो जो शेयर है जिसमें न्यूज़ है उसके बारे में वो लोग बताते हैं कौन कौन सी न्यूज़ है, सारी चीज़ें लिखी होती है, वो आप पढ़ सकते हो। अगर आप उसे पढ़ना नहीं चाहते तो वहाँ पे ऑडियो वाला भी ऑप्शन होता है, उस ऑडियो पे अगर आप क्लिक करोगे तो आपको सारी चीज़ें सुनाई आएंगी कि कौन सी कंपनी में क्या न्यूज़ है। उसके हिसाब से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके पोर्टफोलियो में क्या चल रहा है। अगर कोई कंपनी उसमें से अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो उसके बारे में भी अपडेट आपको मिल जाएंगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने पोर्टफोलियो में जो कंपनियां हैं उसके बारे में अपडेट ले सकते हो। दोस्तों हमने जो एग्जाम्पल देखा वो 1 लाख रुपए निवेश करके 10 करोड़ रुपए बनाने का देखा, ठीक है। आप जितना निवेश करोगे उतना रिटर्न आपका बनेगा, ठीक है। 1 लाख के जगह पे आप 2 लाख रुपए निवेश करोगे तो आप 20 करोड़ रुपए भी बना लोगे, ठीक है। तो आपके इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपका रिटर्न डिपेंड करेगा। बट हमारा जो एग्जाम्पल था वो 1 लाख रुपए निवेश करके 10 करोड़ रुपए कैसे बनाए वो हमने देखा।